नमस्कार नाकपूर हल्चल में आपका स्वागत है तो आई ये नजर डालते हैं नाकपूर की विविद हल्चल पर पशु सवर्धन मंतरी सुनिल केदार ने कहा कि सावनेर के जलाल खेडा गाव में 100 मेगावेट का सवर उर्जा पार्क स्थाफित होने से यहार रोजगार के आउसर बढ़ेंगे और परिसर की समरुद्धी भी बढ़ेगी उनके हातों एटलांटिक उर्जा प्राइवेट लिमिटेट के और से निर्मित सवर पार्क का उध्याटन किया गया विरियंट एनर्जी के वेवास्थापी की ये संचालक श्री निवासन, चीराक खड़का, विजय कुमार, पंचायत समिती सभापती अरूना शिंदे, उपविभागी अधिकारी अतुल महत्रे, जिला परिशत सदस्य प्रकाश खापरे, पंचायत समिती उपसभापती प्र प्रयास रहते हैं, इस प्रकल्प से निश्चीती स्थानीय लोगों को रोजगार के आउसर मिलेंगे, प्रकल्प के साथ ही या उद्योजगों को आवंतरित कर उद्योगों का जाल भी निर्मान करना है, ताकि अधिक से अधिक युवाओं को रोजगार मिल सके, उन्होंने गाव में सवर उर्जा के उपकरण विवस्थापन करे। अगर उन्होंने मुख्यमंत्री उद्दव ठाकरे से विननती की होती तो वे जरूर ऐसा करने की इजादत देते लेकिन इस तरह के नेता राज्य का वातावरिन बिगाडने का काम कर रहे है इससे शिवसैनिकों में भारी रोश है। सुनिल मैनर जी, शंकर बेल खुडे, पुर्शत तमबन, राजेश गुजर, राजेश शिरके, रमेश मूरे, मनोच शाहू, महिंद्र कठाने, रमेश पवार, दीपक पोहनकर, निलेश तीग्रे, अनुराग लारोकर, दिनकर चौधरी, वो रमेश पवार उपस्तित थे। नाइकवाडी बंगलादेश में रहने वाले लगबग 4,000 परिवारों को बड़ी राहत मिली है, उन्हें जमीन का मालकी हक मिलने वाला है, करिब 22,000 लोगों को इससे राहत मिलेगी, केंद्रियमंत्री नितिन गड़करी के प्रयासों से जमीन की रजिस्ट्री या रहने वा से बंगलादेश बस्ती बसी है, यह जमीन दरसल नागनाद बलवन्त काले की है, इस पर अतिक्रमन कर जूपड़े बनाए गए थे, मालकी हक दिलाने के लिए एक बैठक ली गई जिसमें जमीन मालिक काले को 325 रुपे प्रतिवर्ग फूट के भाव से रकम प्रतेक परिव बार देगा, यह तै हुआ, सरकार ने 80% मुद्रांग का शुल्क माप कर दिया है, इसके बाद जमीन का नक्षा मंजूर किया गया और आख्यू पत्री का तयार हुई, साथ बारा में परिवारों के नाम चड़ाये गये, सभी संबंदित नागरिकों ने गड़करी का आबार पुर्व उर्जामंत्री चंद्रशेकर बावनकुले ने आरूप लगाया कि राज्य में जो लोडशेडिंग शुरू है, वह कृत्रिम है और उर्जामंत्रा ले नीजी कमपनियों से बिजली खरिदी की माध्यम से ब्रस्टाचार का रास्ता बना रहा है, उन्होंने कहा कि देविंद्र फणनविस सरकार के कारेकाल में लगबग 9000 मेगावेट बिजली निर्मान कर राज्य को लोडशेडिंग फ्री किया गया था, लेकिन महाविकास अगड़ी सरकार की घोर निश्क्रियता के चलते राज्य में अंदेरा छा गया है, बिजली संकट का दिखावकर नीजी कमपनी से खरीदी कर भ्रस्टाचार का मार्ग खोजने का प्रयास उर्जा मंतराले कर रहा है, भाजपा की ओर लोडशेडिंग के विरोध में सविधन चोक में केंडल अंदोलन किया गया, वे इस अउसर पर बोल रहे थे, इस दोरान प्रमिन दटके, उपिंद्र पारेंद्र पटले, यश साथपुते, संकेत कुकडे, चंदन गोस्वामी साइद बड़ी संख्या में कारेकरता शामिल हुए, बावनकुले ने कहा कि फड़नवी सरकार ने रज्य के 42 लाग किसानों को 28,000 करोट की बीजली दी, 2005 से 2017 के काल में क्रिशी पंप के लिए आवे वर्तमान से लागू किया गया है, कोईले श्रमिक सभा के केंद्री अध्यक्षय वजेबी CCI सदस्य शिव कुमार यादव ने कोल इंडिया के निदेशक वीने रंजन और महाप्रबंदक अजे कुमार चौधरी के साथ वीविद मुद्दों पर बैठक की और यह मामला उठ उन्होंने कहा कि वर्तमान से इसे लागू करने के चलते वर्षों से नवकरी की रहा देख रही आश्रीत पूत्रियों को इसका लाब नहीं मिल पा रहा है इस पर निदेशक जो स्वयम इस बोल्ट के सदद से है ने कहा कि विशय बोल्ट के समक्ष रखेंगे और ऐसी सभी विवाईत पुत्रियों महिलाओं को जिन्नों ने पहले ही आवेदन कर रखा है उन्हें नवकरी धेने का बोल्ट से आगरह करेंगे यादव ने खदानों में कारेरत करमचारियों से जुड़े कई मुद्दों को उठाया और निराकरन की मांग की कई मामलों पर सहमती बनी उन्होंने कहा कि आश्रीतों को नवकरी मिलने में देरी हो रही है अधिक मोटा पा आधी मामलों में आश्रीतों को प्राथमीक चिकित स परिक्षन में नवकरी हे तो अयोग्य घोशित किया जा रहा है ऐसे में मेडिकल अटेंडेंट्स नियम में सुधार करने का सुझाव यादव ने दिया बीती वर्ष भरपूर बारिश होने से सारे जल प्रकल्पों में पानी का स्टॉक भरपूर हो गया था उसी समय मनपा के जल प्रदा विभाग और OCW द्वारा दावा किया गया था कि इतना स्टॉक है कि आगामी दो वर्षों तक सिटी को पीने के पानी की कोई किल्लत नहीं है ऐसी बस्तियों में OCW द्वारा टैंकर से जलापूर्ती की जा रही है आलत यह है कि टैंकर ड्राइवर इस संकट का लाब उठा रहे है जो घरवाले उन्हें खर्चा देते है उन्हें नियमित पानी दे रहे है और जो नहीं देते उन्हें 10-10 दिनों तक पानी नहीं मिल है माने वाड़ा बेशा रोड की कुछ बस्तियों से नागरिकों की इसी तरह की शिकायते मिल रही है माने वाड़ा बेशा रोड स्टीत आरधन अनगर दो दुर्गा मंदिर के पास प्लाट नंबर 1-10 के सभी घर टैंकर से पानी नहीं लेते है इन में से 2-3 घर टैंकर से प जुर्माना वसुला इसी तरह मुंबई शराब बंदी अधीनियम के अंतरगत 10 मामलों में 12 आरोपियों को गिरपतार किया गया और उनसे 29,7,000 रुपे का जुर्माना वसुला गया इसके अलावा जुव आधीनियम के अंतरगत 5 मामलों में 8 आरोपियों को गिरपतार किया और उनसे 3,965 रुपे का माल जब तक किया गया उपर उक्त सभी ओपरेशन से यूक्तरूप से नागपूर सिटी पुलिस द्वारा किये गये थे ट्राफिक विबाग ने यह आवन किया है कि नागरिक वहां चलाते समय वहां से संबंदित सभी दस्तावेश अपने पास रखे संगितकार AR रहमान और RD बर्मन द्वारा रचीत गीतों का कारेक्रम Magic of AR RD आज शाम साड़ेशे बजे कवी सूरेजवट हॉल रेशिम भग में आयोजित किया जाएगा हार्मोनी इवेंट्स के सेवार्ट सेवार्टिस्ट पहल किता है आयोजित होने वाले इस कारेक्रम का आयोजन हार्मनी इवेंट्स के निदेशक राजेश समर्थ द्वारा किया गया है इसकी परिकलपना स्वाती खड़ से द्वारा की गई है इस कारेक्रम का मंच संचालन श्वेता शिलगाव कर करेगी दीरच परपलीवार डॉक्टर सुधिर कुन्नावार विजय गायधने निखिल साथे पदमाकर पानके अनामिका शुरुंगारप वार प्रिया देशकर मंज पुजारी और दिप्ती पुजारी का भी वीशेश सहयोग मिल रहा है इस कारेक्रम में प्रवेश निशुल कह है शहर के मुस्लिम समुदाय ने सामाजिक सद्भाव का प्रदर्शन किया है और शांती बनाय रखने में प्रशासन की काफी मदद की है सभी समुदाय की नेता बिना किसी बढ़काऊ बयान या कारवाई के शांती बनाया रखने के लिए मिलकर काम करेंगे। मौलाना हसन इमानदार, अब्दुल मजित, मौम्मद अलताप शेक, अकिल हैमत, मौम्मद आरिफ हुमाईू, शवाना बेगम, आदी उपस्थित थे। मुसलीम बंदूओं को रमजान के मुबारक महिने की बधाही देते वए, पालक मंतरी डॉक्टर राउत ने कहा कि हर कोई अपने धर्म से प्यार करता है, लेकिन धार्मिक विचारों की आड़ में आतंका और टकराव पैदा करने वाले बयानों से हमें बचना होगा, और के अउरंगाबाद जिले में राजमारगों की विकास से इस क्षेत्र की तस्विर बदल जाएगी, और वर्ष्ट 2024 तक अउरंगाबाद जिले में 25,000 करोड के राजमारगों का निर्मान होगा, गड़करी ने यह बाद 3,317 करोड रुपे की 4 राजमारग परियोजनाओं के शिला नैस के आउसरु पर कही, कारेकरम में किद्रिय वित्तर राजमंत्री, भागवत करण, किद्रिय रेल राजमंत्री राओसाइब दानवे, राजमंत्री अबदुल सत्तार, सांसत सांधीПन भुमरे, विदायक संजै सिरसाट, हरी बागडे, अनिल सावे, चंद्रकान खेरे आदी उपस्थित थे गड़करी ने कहा कि 2014 से अब तक महराष्टर में 12,524 किलोमिटर नए राजमार्ग घुशित किये गये है अब राष्ट्रिय राजमार्ग की लंबाई 18,224 किलोमिटर है महराष्टर में पिछले साथ साल में एक लाग 2,000 करोड रुपे हाइवे के कारियों पर खर्च किये गये है और रंगाबाद जिले में 2014 तक किवल 145 किलोमिटर राजमार्ग थे तब से राजमार्ग की लंबाई बढ़कर 450 किलोमिटर हो गई है 600 किलोमिटर हाइवे के नए कारियों को मनजूरी दी गई है और 13 कारिय पूरे कर लिये गए है बिजली का बिल बकाया होने के चलते नाकपूर और वर्धा जिले की अनेक जिला परिशत शालाओ की बिजली आपूरती खंडित कर दी गई थी बिना बिजली के बच्चों का कंप्यूटर एजुकिशन भी प्रवावित हो रहा था और गर्मी के दीनों में पसीना भाते हुए बच्चे और शिक्षक परिशान हो रहे थे महावितरन के नाकपूर परिमंडल के तहट आने वरे नाकपूर वर्धा जिले के ऐसे 115 शालाओ की बिजली शुरू करने की जानकारी दी गई है मताया गया है कि राज्यक के शिक्षा विभाग ने महावितरन को लगभग 14 करोड रुपे दिये है इसके चलते ततकाल ही 115 शालाओ की विजली आपूरती बहाल की गई है इसमें नाकपूर की उनपिचास और वर्धा की 66 शालाओ का समाविश है Chamber of Association of Maharashtra Industry and Trade के अध्यक्षर डॉक्टर दीपे नगरवाल की नेतरुत्व में एक प्रतिनी धी मंडल ने शिवसिना के राज्यसपा सांस संजराओत से विधायक दुशन चतुरवे दी विशाल बरबटे नाकपूर शिवसिना महानगर संगठक की प्रमुक उपस्तिती में उनके नाकपूर के दो दिवसी यात्रा के दोरान मुलागात की शिरुवात में अगरवाल ने संजराओत का फूलो की गुलदस्ति के साथ स्वागत किया और विफसाय समुदाय को परेशान करने वाले तिन सबसे अधिक समस्या गरस्त मुद्दों पर प्रकास डालते हुए ग्यापन सोप्रा जिसमें नीगमो द्वारा किराय में अत्याधिक फूरुद्धी और उनकी कारवई राज्यभर में स्थानिय निकाय कर विभाग द्वारा कर आकलन की आड में उत्पिडन और NMRDA द्वारा MSME पर कारवई का समावश है। उन्होंने विधर्ब में रीफाइनरी और पेट्रो केमिकल कॉंप्लेक्स स्थापित करने की भी माँग की। लोही या अध्यान केंद्र के मधुली मैं सभागरुहा में डॉक्टर शशी वर्धन शर्मा शैलेश के उपन्यास का लोकारपन करते वे कारेक्रम के अध्यक्षय सुनिल पाटिल ने सबसे पहले विश्व पुस्तक दीवस के शुभावसर पर सभी को बधाई दी और उसके पिशाद कहा कि मन को जगरूत करने का काम पुस्तके ही करती है यह सर्वविदित है पुस्तके बुद्धी का विकास आत्म विश्वास व्यक्ति मत्व विकास और धार्मीक तथा सामाजिक सांसरोतिक मुल्यों के साथ उनकी धरओ हर को घर घर पहुचाती है एक सुन में जोश भरने का काम करती थी समिक्षक ओम प्रकाश शिवने पुस्तक उजाले की और की पूरी कहानी को समन्ती प्रथा के साथ बदलते परिवेश का सूचक माना उन्हें बताया कि कहानी में रोचकता अंत तक बनी रहती है इसका कारण शब्द सयोजन और भाषा शैली का उतकृष्ट होना अत्यनतावश है आज भी अमेरी गरीब छुआ चुत इस मानसिक्ता ने लोगों का पीछा नहीं छोड़ा है केवल अच्छी पुस्तकों को ही पढ़ने से हमें इससे छुटकारा मिल सकता है पवितर रमजान के मुबारक माहा में छोटे बड़े सभी लोग अकिदत के साथ अल्ला की बादब करते हैं और रोजा रखते हैं बंगाली पंजानिवासी नहनी चार वर्षे बाली का सोफिया फात्मा जाहित खान ने भी इसी श्रुंखला में अपना पहला रोजा रखा और मुल्क में अमन, भाईचारा, वशानती के लिए अल्हा से दुआ मांगी घर के बड़ों ने सोफिया को दुआउ से नवाजा और शुपकामनाय दी जगतगुरु श्रीमत वल्लभाचारियोजी महाप्रभु के 545 वे प्राकट्य मोहतसव के अउसर पर श्रीमदन मोहन हवेली न्यो इतवारी रोड में आज रात आड़ बजे को बधाई किर्तन एवं कल 26 अपरेल को बालकुषन लाल हवेली धारसकर रोड में मंगला दर्शन सुभा 7.30 बजे होगी आरती प्रभात फेरी मंगला दर्शन के पिश्चात पालना दर्शन सुभा 10 बजे राजभोक वतिलक दर्शन दोपर 12 बजे शेयन दर्शन शाम 6.30 बजे एवं बधाई किर्तन शाम 7 बजे होगा हवेलियों के विश्च्वास्तों ने सभी वैश्चनवों से दोनों हवेलियों में प्रकट उत्सों के किर्तन का लाब लेने का निविदन किया है अखिल भारते मारवाडी महिला समेलन की नाकपूर शाखा ने कुंतला गरवाल के धिक्षता में कोरोना महामारी के दोरान भी दो साल में 301 कारे करम सफलता पूरवक आयोजित किये इन में से 197 वेबिनार थे इस उपलब्धी के लिए राश्टिय स्तर पर शाखा के पदादी कारियों को सम्मानित किया गया वेबिनार के सहयोग के लिए उर्जा सम्रुधी वश्रिष्टा को शाखा की ओर से सम्मानित किया गया महिला सशक्तिकरन जनजागरन बालविकास परियावरन रक्तदान प्रकल्प में जनजागरुगता महिला सशक्तिकरन बसुंधरा को हराभरा बनाय रखने में शाखा सदस्य के सयोग से फ्रुक्षार उपन किया गया प्लास्टिक की थहली से होने वाले नुकसान को लोगों के समक्ष प्रस्तूत कर 450 कपड़े की थहली का वितरन कर परियावरन को नुकसान से बचाने की पहल की पच्चे देश का भविश्य है इसी बात को ध्यान में रखकर फैंसी ड्रेस एवं ड्रॉइंग प्रतियोगिता आयोजित किये गया बच्चो को अन्न बच्चाओ जल ही जीवन है वरक्तदान का महत्वा समझाया गया COVID-19 महामारी के दौरान हॉस्पिटल, गौशाला, करमचारी, पुलिस, रहागीर, मजदुरों को सानिटाइजर, जूस, मास, खाना, फल, चपल देकर सहयोग किया गया सैनिटाइजर मशिन, ऑक्सिजन मशिन, बीपी मशिन, पीपीए कीट वो चार कुलर राष्टर संतर तुकड़जी महाराज कैंसर हॉस्पिटल में प्रदान किये गया महात्मा गांधी अंतरराष्ट्रे हिंदी विश्व विद्याले वर्था, सामाजिक नय, एवं अधिकारिता मंत्राले, भारत सरकार, तथा डॉक्टर अंबेटकर फांडेशन के सयुकतत अत्वावधान में, डॉक्टर अंबेटकर उतकुरुष्टता केंदर के रूप में स्थापित हो गया है। अंबेटकर प्रतिष्टान के माध्यम से सामाजिक नय, एवं अधिकारिता मंत्राले, हर विश्व विद्याले को साला नाव 75 लाख रुपे की राशी उपलप्त कराया जाएगी। आट दिनों की किरितन श्रुंखला शाम सप्ताहिकी के अंतिम दिन खालीलाबाद से आये सरदार हरमिंदर सिंग रोमी एवं कलकता से आये संजे मित्तल ने अपने भजनों से शाम प्रेमियो को भाव विभोर कर दिया। गीता मंदिर सुभाश रोड में साप्ताहिकी के अंतिम दिन बाबा शाम का भव्य दर्बार सजाय गया। कलकता के फूलों से बाबा का अलोकिक शुरूंगार किया गया। कारेक्रम के शुरुवात अखंड जोत जगा कर की गई। की बड़ी संख्या में उपस्थिती के बीच खलीलाबाद से आये सरदार हर्मिंदर सिंग रोमी ने नानी बाय को मायरों का संगित में प्रसंग सुनाया गया। के लोगों का दुरुष्टी को नहीं बदला है। उक्तविचार, विचारक एवं लेखक डॉक्र धनराज रहाट ने व्यक्त किये। वे यहां महावितरन की और से अधिक्षक अभियंता कार्याले प्रकाश भवन गड्डी गुदाम परिसर में। डॉक्र बाबा सहब आम्बेट करकी 131 वी जहनती के अउसर पर आयोजित एक कारेक्रम में बोल रहे थे। कारेक्रम के अधिक्षता महावितरन के प्रादेशिक साउंचालक सुहास रंगारी ने की इस अउसर पर मुख्य अभियंता नाकपूर मंडल दिलिप दोड के अमित परांज पे अधिक्षन अभियंता नाकपूर सिटी सरकल नाराएंड आम जरे अधिक्षन अभियंता नाक पुरुषों के कल्यान के लिए था लेकिन उनके कारियों को जान बुचकर प्रचारित नहीं किया गया इस देश में महापुरुषों का इतिहास विकृत कर प्रस्तूत किया जाता है इस देश में समाजिक परिवर्तन के लिए प्रतिबधन लोगों का सफाया कर दिया जाता है जो अत्यंत दुर्भाग्यपुर्णा है बसों में आत्रा के दुरान होने वाली आर्थिक अन्यमित ताओ को रोकने के लिए स्टी महामंडल सतर्क हो गया है वो टिकेट चेकिंग पॉइंट पर नई वेवस्था लागू करने जा रहा है इसके अनुसार पहले करीब साथ टी में बसों में मुख्य चेकिंग पॉइंटों पर जाँच करती थी लेकिन अब इनकी संख्या बढ़कर ग्यारा की जाएगी इससे किसी भी प्रकार की होने वाले आर्थिक गड़बडी को रोका जा सके महामंडल को ये कदम इसलिए उठाना पड़ रहा है क्योंकि कुछ करमचारी द्वारा आर्थिक अन्यमित्ता किये जाने की शिकायते मिली है पुर्वा में भी कई करमचारी इसके लिए दंडित हो चुके हैं अब पुर्वा में बने सिस्टम को व्यवस्थित कर सक्ति से लागू करना है जिसे परिवहन व्यवस्था आसानी से बिना किसी विगन के चल सके इसके लिए महामंडिल जरूरी कदम उठा रहा है तो नागपुर हलचल में आज इतना ही आपसे कल फिर मुलाकात होगी तब तक देखते रहिए वीके वीडियोस नमस्कार